हेलो फ्रेंड्स, आप सभी को हमारे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। आज हम आप लोग को एनआईए की तरफ से जो वैकेंसी आई हुई है उसके बारे में कंप्लीट डिटेल्स देने वाले हैं, जो इंस्पेक्टर और सब इंस्पेक्टर का जो पोस्ट के लिए भर्ती आई हुई है। तो उसमें हम क्या-क्या आपको बताने वाले हैं कि उसका सिलेक्शन प्रोसेस क्या है, उसमें सैलरी क्या है, और भी उसमें बहुत सारे जो डाउट्स हैं आपके सारे क्लियर हो जाएंगे। आप लास्ट तक बने रहिए और अभी तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि आपको आने वाले फ्यूचर वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। चलिए शुरू करते हैं।
जो सबसे पहले आप लोग का जो डाउट रहता है वो पूछते हैं कि कितनी नंबर ऑफ पोस्ट है इसमें, कितनी वैकेंसी के लिए इसमें आया हुआ है। तो इसका जो टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी है वो 89 पोस्ट है इसमें, टोटल वैकेंसी है इसमें। और पोस्ट का नाम है जो इंस्पेक्टर और सब इंस्पेक्टर के लिए आया हुआ है।
दूसरा जो आप लोग का डाउट रहता है वो पूछते हैं कि कौन-कौन इसको अप्लाई कर सकते हैं। तो ये ऑल इंडिया जॉब है, कोई भी अप्लाई कर सकते हैं और मेल फीमेल ये दोनों अप्लाई कर सकते हैं। और इसका जो जॉब लोकेशन और exam centre all over India में कहीं भी हो सकता है आपका। अब चलिए बात करते हैं कि इसमें सैलरी कितना है आपका और इसका पे स्केल क्या है। तो इसका जो इंस्पेक्टर पोस्ट के लिए जो आपका पे स्केल है वो तिरानवे सौ से लेके चौंतीस हज़ार आठ सौ जो पर मंथ इसका पे स्केल है। और सब इंस्पेक्टर पोस्ट के लिए आपका पैंतीस हज़ार चार सौ लेके एक लाख बारह हज़ार चार सौ पर मंथ है आपका। और आपका एक और डाउट रहता होगा कि सर इसमें जो अप्लाई करने का फ़ी क्या है। तो इसमें जो अप्लाई करने का जो एप्लीकेशन फ़ी है आपका फ्री है सारे कैंडिडेट के लिए, ऑल ओवर इंडिया के लिए सारे के। अब चलिए बात करते हैं इसका कि एज लिमिट क्या है। तो इसका जो एज लिमिट है वो मिनिमम आपको 18 ईयर होनी चाहिए, 18 साल मिनिमम होनी चाहिए और मैक्सिमम 42 ईयर होनी चाहिए। आपका मिनिमम एज इसमें 18 ईयर होनी चाहिए और मैक्सिमम एज जो है 42 ईयर्स होनी चाहिए। और आपका जो 18 ईयर्स है वो 1 अक्टूबर 2020 को हो जानी चाहिए। और इसमें जो सारे में एज रिलैक्सेशन है S C S T O B C में जो गवर्नमेंट का रूल रेगुलेशन है उसके अनुसार आपको रिलैक्सेशन मिलेगा, जैसे कि S C S T O B C के लिए 5 साल के लिए मिलेगा। अब चलिए बात करते हैं इसमें फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट का, यानी कि जो फिजिकल टेस्ट है इसमें आपका क्या-क्या लगेगा। हाइट में देखिए आपको जो है मेल के लिए, मेल कैंडिडेट के लिए 165 सेंटीमीटर होनी चाहिए, एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर होनी चाहिए मेल के लिए, और फीमेल के लिए एक सौ बावन सेंटीमीटर होनी चाहिए। और जो नॉर्थ साइड के जो कैंडिडेट हैं, नॉर्थ इंडिया के जो कैंडिडेट हैं, मेल के लिए 160 सेंटीमीटर चाहिए और फीमेल के लिए 148 सेंटीमीटर चाहिए। अब चलिए बात करते हैं कि जब आप एप्लीकेशन फॉर्म को फिलअप करेंगे तो आपको कौन-कौन से जो डॉक्यूमेंट हैं वो लगेंगे। तो देखिए सबसे पहले आपको फ़ोटो एंड सिग्नेचर लगेगा जो कि लाइट कलर फोटो होनी चाहिए। उसके बाद एजुकेशनल सर्टिफिकेट में देखिए एजुकेशन सर्टिफिकेट में आपका ट्वेल्थ पास का सर्टिफिकेट होनी चाहिए, या फिर अदर जो भी आप जो ट्वेल्थ पास के लिए एलिजिबल हैं वो सर्टिफिकेट दे सकते हैं, या फिर डोमिसाइल सर्टिफिकेट जिसको रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट बोलते हैं वो आपको एक लगेगा, और कास्ट सर्टिफिकेट लगेगा, और उसके साथ आपका पैन कार्ड और आधार कार्ड का प्रूफ लगेगा।
उसके बाद आपका जो इसमें जो सिलेक्शन प्रोसेस है वो आपका सिर्फ इंटरव्यू होगा और लास्ट में आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, और इसमें कोई सिलेक्शन प्रोसेस नहीं है, ओनली इंटरव्यू है इसमें। अब चलिए बात करते हैं कि आपका एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए। तो सबसे पहले जो कैंडिडेट को है मिनिमम ट्वेल्थ पास होनी चाहिए। उसके बाद आप ग्रेजुएशन हो या फिर उसके इक्विवेलेंट में कोई भी बोर्ड से, यूनिवर्सिटी से कोई भी डिग्री आपके पास है उसके इक्विवेलेंट में, तो आप वो दे सकते हैं। और ज़्यादा जानकारी के लिए आप इसका ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट जो यानी कि ऑफिशियल नोटिफिकेशन वो ज़रूर इसको ओपन करके एक बार देखिए, तब आपको अच्छे से पता चलेगा और क्या-क्या इसमें जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन मांगा गया है। ये जो फॉर्म फिलअप करने का जो स्टार्टिंग डेट है इसका स्टार्ट हो चुका है, तो ये बताने की ज़रूरत नहीं कि कब से स्टार्ट हुआ है, लेकिन आपका लास्ट डेट जो फॉर्म सबमिशन का है, एप्लीकेशन जो सबमिट करना है, वो 29 नवंबर 2020 को लास्ट डेट है इसका, ये ध्यान में रखिएगा। और जिसका जो डेट ऑफ इंटरव्यू है ये जल्द ही आपको दिया जाएगा नोटिस में। और आपको एक चीज़ ध्यान देना है, इसका जो फॉर्म है ऑफलाइन भरा जाएगा।